साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग सौरभ कुमार चौबे की प्राचीन भारत का इतिहास पुस्तक को देख रहे हैं और आज की वीडियो में हम लोग इसका जो मौर्योत्तर काल वाला अध्याय है उस पर आधारित प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है कि बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? तो तक्षशिला का निवासी था। निम्नलिखित में से किसमें पुनर्विवाह वर्जित वर्जित है? तो मनु मनुस्मृति में। विदेशियों का भारतीय समाज में मनु द्वारा किया गया सामाजिक स्तर क्या था? व्रात्य क्षत्रियों का। ईस्वी सन के पूर्व की कुछ शताब्दियों में, ईस्वी सन के पूर्व की कुछ शताब्दियों में निम्नलिखित में से किन शासकों ने गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया? तो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक ने, दो और तीन। यहाँ इस प्रश्न में ध्यान दीजिएगा, यदि यहाँ पे ईस्वी सन से पूर्व ना लिखा होता, ये लिखा होता कि निम्नलिखित में से किन शासकों ने गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया, तो आपका उत्तर होता चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और रुद्रदामन। ठीक है, तो टू थ्री फोर हो जाता। परंतु ये ईस्वी सन के पूर्व की, तो पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक मौर्य वंशी था, ठीक है, तो इसलिए चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक हो जाएगा टू एंड थ्री। निम्नलिखित में से किस हिंद यवन शासक ने सिक्के, सीसे के सिक्के जारी किए थे? हिंद यवन शासक ने, कौन से हिंद यवन शासक ने? तो स्टेटो द्वितीय ने, स्टेटो द्वितीय ने। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किस अभि, किसके अभिलेख में मिलता है? तो ये रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में मिलता है। बिना बेगार के किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था? तो रुद्रदामन ने करवाया था। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या है? तो इसकी तिथि है आपकी इक्यासी ईस्वी सन। निम्नलिखित में से कौन कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था? तो देखिए, अश्वघोष पार्श्व वसुमित्र गए थे, अश्वघोष पार्श्व वसुमित्र गए थे, परंतु विशाखदत्त नहीं गए थे। निम्नलिखित नगरों में से किसका उल्लेख कनिष्क के रबतक अभिलेख में नहीं है? किसका उल्लेख कनिष्क के रबतक अभिलेख में नहीं है? तो कौशाम्बी, चंपा, पाटलिपुत्र का, परंतु श्रावस्ती का नहीं है। कौशाम्बी, चंपा, पाटलिपुत्र का है, परंतु श्रावस्ती का नहीं है। सिमुक निम्न वंशों में से किसका संस्थापक था? तो सिमुक सातवाहन वंश के संस्थापक थे। अफगानिस्तान का बामियान प्रसिद्ध था किसके लिए? बुद्ध प्रतिमा के लिए। सातवाहनों की राजधानी, सातवाहनों की राजधानी क्या रही है? अमरावती में रही है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कुषाण फारस की खाड़ी और लाल सागर से होकर व्यापार करते, सही है। कारण उनकी सुसंगठित नौसेना उच्च कोट की थी, नहीं, इनकी नौसेना उच्च कोट की नहीं थी। तो यहाँ पर कथन सही है, कारण गलत है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राजाओं में से कौन जैन धर्म का संरक्षक था? तो खारवेल, चेदी वंशी खारवेल। निम्नलिखित शासकों में से किस एक ने चार अश्वमेध अश्वमेधों का संपादन किया था? प्रवरसेन प्रथम ने। पुराणों के अनुसार चंद्रवंशी शासकों का मूल स्थान कहाँ रहा है? प्रतिष्ठानपुर में रहा है। कौशेय शब्द का प्रयोग किया गया है किसके लिए? ऊन के लिए, ये सॉरी रेशम के लिए किया गया है। कहाँ के स्तूप के उत्खनन में शारिपुत्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो सांची में। सांची के महास्तूप के चार तोरणों में से किस एक का निर्माण सर्वप्रथम हुआ? तो दक्षिणी तोरण का। उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी दक्षिणी तोरण का निर्माण सबसे पहले होता है। हाथी गुफा अभिलेख हाथी गुफा अभिलेख के सातकर्णी का समीकरण किया जाता है। हाथी गुफा अभिलेख के सातकर्णी का समीकरण किया जाता है किससे? वशिष्ठ, सॉरी, सातकर्णी प्रथम से, सातकर्णी प्रथम से। अगला है, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा नीचे के कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन कारण का प्रश्न, सांची कला में बुद्ध के जीवन दृश्यों का अंकन हुआ है, सही है। सांची का बुद्ध के जीवन से निकट का संबंध नहीं, सांची का संबंध नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कथन तो सही है परंतु कारण गलत है, कथन सही है कारण गलत है, तो आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कोर्स से सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन कारण का है, बुद्ध की तरह कुषाण सिक्कों पर गणेश अंकित हैं, सही है। कारण कुषाण काल में मथुरा जैन धर्म का बड़ा केंद्र था, तो कथन कारण दोनों सही परंतु व्याख्या नहीं हो रही है, इसलिए बी ऑप्शन। निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। कथन कारण का प्रश्न है, यज्ञ शातकर्णी ने अपने सिक्कों पर जहाज का अभिप्राय अंकित कराया, कारण क्योंकि दूर के देशों के साथ सातवाहन राज्य का सघन सामुद्रिक व्यापार चलता था। कथन कारण दोनों सही है और व्याख्या भी हो रही है, ए ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? तो देखिए ये कुछ स्थल हैं। चरसद्दा का संबंध जो है आपका पुष्पक, पुष्कलावती से रहा है, ये गंधार कला का केंद्र था पुष्कलावती। सिरकप का संबंध तक्षशिला से रहा है और ये भी तक्षशिला भी गंधार कला का केंद्र रहा है। नागार्जुन कोंडा का संदर्भ, संदर्भ जो है ये गुंटूर से रहा है, ठीक है। नागार्जुन कोंडा का संबंध जो है, सॉरी, ये धान कटक या अमरावती स्तूप जो है, धान्य कटक या अमरावती स्तूप, इसका संबंध आंध्र प्रदेश गुंटूर से रहा है, नागार्जुन, नागार्जुन कोंडा से नहीं रहा, तो ये सुमिलित नहीं है। और ताम्रलिप्त का संबंध तामलुक से रहा है। निम्नलिखित में से किस राजवंश के शासक देवपुत्र उपाधि धारण करते थे? देवपुत्र उपाधि धारण करते थे तो कुषाण। निम्नलिखित में से कौन से पत्तन दक्षिण भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? दक्षिण भारत के पश्चिमी तट पर तो आपके मुसरी और तोंडी, मुसरी, मुजरी, मुसरी, मुजरिश, तोंडी, ये सभी आपके पश्चिमी तट पर हैं केरल वाले तरफ में। तो यहाँ पे तीन और चार हो जाएगा। जबकि कावेरी पत्तनम कोरके ये आपके पूर्वी तट पर। सातवाहनों ने प्रचलित नहीं किए थे। देखिए इन्होंने रजत सिक्के, रागा के सिक्के, सीसा के सिक्के चलाए थे, परंतु स्वर्ण सिक्के नहीं चलाए थे। तो ए ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान योद्धाओं का टकसाल केंद्र था? तो योद्धाओं का टकसाल केंद्र रोहतक था। निम्नलिखित में से किसे यवन प्रिया कहा गया है? तो भारतीय काली मिर्च को कहा गया है। निम्नलिखित शासकों में से किसको वर्ण व्यवस्था का रचक था, वर्ण संकरता की प्रथा को समाप्त करने वाला कहा गया है? तो गौतमीपुत्र सातकर्णी को। शक क्षत्रप सातवाहन काल में स्वर्ण रजत सिक्कों का अनुपात क्या रहा है? एक अनुपात पैंतीस का। सातवाहनों के शासन के दौरान कटक से तात्पर्य क्या था? सैनिक शिविर और सैनिक बस्तियों के। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? देखिए चरसदा का संबंध पुष्कलावली, पुष्कलावती से रहा है, सही है। सिरकप का संबंध जो है तक्षशिला से रहा है। नागार्जुन कोंडा का संबंध विजयपुरी से रहा है। और आपका तेर का संबंध जो है ये ताम्रलिप्त से नहीं रहा है, ताम्रलिप्त से संबंध तामलुक का रहा है, तो डी वाला सही नहीं है।
किसने कहा था कि भारत से व्यापार करके रोम अपने कोष को रिक्त कर रहा है? प्लूटार्क ने कहा था। किसने कहा था? नहीं, प्लिनी ने कहा था, प्लिनी, बी ऑप्शन। कुषाण मुद्रा प्रणाली में निम्नलिखित में से किस देवता का अधिक लंबा इतिहास है? शिव का। रज, रस चिकित्सा का आविष्कार किसने किया था? रस चिकित्सा का आविष्कार जो है वो नागार्जुन ने किया था। निम्नलिखित में से खारवेल ने अपने राज्य के किस वर्ष में गोर्थगिरी पर आक्रमण किया था? गोर्थगिरी पर अष्टम वर्ष में, आठवें वर्ष में दक्षिण भारत में स्थित निम्नलिखित स्तूप अवशेषों में दशरथ जातक का शिल्पांकन प्राप्त होता है कहाँ से? नागार्जुन, नागार्जुन कोंडा से। ये आगे तीन कथन दिए गए हैं, बताना है असत्य कथन कौन सा है। पहला, सातवाहनों का पूरा इतिहास अभिलेखों के आधार पर लिखा गया है, सही कथन है। हिंद हिंद यमन भवन नहीं, हिंद यमन शासकों का इतिहास सिक्कों के आधार पर लिखा गया है, ये भी सही है। तीसरा, बृहत फलायन वंश का इतिहास ताम्रपत्रों के आधार पर लिखा गया है, ये भी कथन सही है। तो तीन के तीनों कथन यहाँ पर सही है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कुषाण शासक अधोलिखित यूची जात की किस शाखा संबंधित है? तो कई कोई शुआंग, कोई शुआंग शाखा संबंधित है। कार्ले के प्रसिद्ध गुहा चैत्य का निर्माण अधोलिखित में से किसके द्वारा करवाया गया था? तो इसका निर्माण जो है इन चारों में से श्रेष्ठ भूत भूतपाल के द्वारा कराया गया था। शकों को अधोलिखित में से किसकी शाखा का माना जाता है? तो सीथियन शाखा का। शकों को निम्नलिखित में से किसकी शाखा का माना जाता है? सीथियन शाखा का माना जाता है। शाहजी ढेरी, शाहजी ढेरी के स्तूप में प्राप्त पुरावशेष धातु मंजूषा किनके साथ बुद्ध की आसनत, आसनस्थ आकृतियां हैं? तो ब्रह्मा और इंद्र की। किनके साथ? तो ब्रह्मा और इंद्र के साथ में है। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थान इच्छाकु, इक्ष्वाकु शासकों के प्राचीन नगर विजयपुरी को निरूपित करता है? तो यह है नागार्जुन कोंडा। निम्नलिखित पार्थियन शासकों में से किसका शासनकाल प्रसिद्ध शिलालेख तख्ते वाही निश्चित रूप से निर्धारित किया गया है? में निश्चित रूप से निर्धारित किया गया है, तो किसका? गोंडो फर्निश का। निम्नलिखित में से किसका पेरिप्लस ऑफ इर्थियन शी में दक्षिण के बाजार के रूप में उल्लेख हुआ है? तो किसका हुआ है? तो प्रतिष्ठान एवं तंगर का। अगला है कथन कारण का प्रश्न है, गौतमीपुत्र सातकर्णी चतुर् व्यवस्था का विरोधी था नहीं, इसका समर्थक था, तो ये वाला कथन गलत हो गया। कारण गौतमीपुत्र सातकर्णी पहला सातवाहन शासक था जिसने आवच्छ प्रकार की मुद्राएं चलाएं, तो ये सही है। तो आपका कथन गलत है, कारण सही है, तो यहाँ पर, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। वह प्रथम सातवाहन राजा कौन था जिसने सिक्कों पर राजसिर का अंकन करवाया था? तो गौतमीपुत्र सातकर्णी, गौतमीपुत्र सातकर्णी। आगे चलते हैं, सातवाहनों की शासकीय भाषा क्या थी? प्राकृत भाषा। सातवाहनों की शासकीय भाषा प्राकृत थी। वह राजा जिसने मध्य एशिया तक शासन किया था तो वो कनिष्क था, मध्य एशिया तक। जिस किस ग्रंथ में पश्चिम एशिया से मोरों के निर्यात का उल्लेख है? तो बाबेरू जातक में, बाबेरू जातक में। चतुर, चतुर्भुजी चतुर्भुजी विष्णु के सिक्के किसने चलाए थे? तो हुविष्क ने। किसने चलाए थे? हुविष्क ने चलाए थे। किस अभिलेख से प्रकट होता है कि प्राचीन श्रेणियां बैंक का भी कार्य करती थीं? तो ये हुबुष्क, हुविष्क के मथुरा अभिलेख में। अगला है तीन चार कथन है। हाथी गुफा अभिलेख बिशप स्टर्लिंग ने खोजा था, सही है। अंतिम सातवाहन शासक पुलुमावी चतुर्थ था, ये भी सही है। चौथा, सातकर्णी प्रथम ने केवल एक अश्वमेध यज्ञ किया था, नहीं, दो अश्वमेध यज्ञ और एक राजसूय यज्ञ, तो तीसरा वाला कथन आपका गलत है। मीनांडर की राजधानी तक्षशिला नहीं थी, शाकल थी, तो ये भी गलत हो गया। तो पहला और दूसरा ही सही है, ये ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह पश्चिमी तट पर स्थित स्थित था, पश्चिमी तट पर स्थित नहीं था? तो देखिए इसमें कल्याण, शूरपारक और मुजरिस, कल्याण, शूरपारक, मुजरिस ये आपके पश्चिमी तट पर है, परंतु मोतुपल्ली ये पश्चिमी तट पर नहीं है। किस ईस्वी सन में हिप्पोलस ने मानसून हवाओं की खोज की थी? 45 ईस्वी में, 45 ईस्वी में। अगला है श्रेणी की लगभग पूर्ण परिभाषा हमें कहाँ मिलती है? तो ये हमें मिलती है मिताक्षरा में। बुद्ध की मानव रूप में प्रस्तुति किस समय हुई है? बुद्ध की मानव रूप में प्रस्तुति कुषाण युग में होती है। अमरावती स्तूप किस जिले में स्थित है? तो अमरावती आपके आंध्र प्रदेश गुंटूर में है। बिम कटफिशस के सिक्कों पर किस हिंदू देवता का अंकन किया गया है? तो इस पर शिव का अंकन किया गया है, शिव का। गौतमीपुत्र सातकर्णी के राजचिन्ह से युक्त मुद्राओं वाला शक शासक था, वाला शक शासक था नहपान। कुषाण नरेश कनिष्क के लिए महा महारजस रज, रजति रजस देवपुत्रस कैसरस का उल्लेख निम्न से किस अभिलेख में हुआ है? तो इसका उल्लेख जो है कनिष्क द्वितीय के आरा पाषाण लेख वर्ष इकतालीस इसमें हुआ है। देवी देवी उमा का नाम निम्न से किनके सिक्कों पर अंकित है? तो इनका नाम जो है कुषाणों के सिक्कों पर, कुषाण के सिक्कों पर। दो सूचियां इन्हें सुमेलित करना है। गोड मतलब शासक है उनकी उपाधियां कह रही हैं। गोड फेरेश की उपाधि जो है आपकी देवव्रत की रही है, देवव्रत की, कनिष्क की देवपुत्र की रही है, और प्रवरसेन प्रथम की जो है धर्म महाराजा की, प्रवरसेन प्रथम की धर्म महाराजा की, और यहाँ पर आपका समुद्रगुप्त की धर्म प्राचीर बंद की। तो चार से मिला दीजिए तो आपका क्या हो जाएगा? Two one two one three four. Kushan शासकों के देवकुल मिले हैं, कहाँ से मिले हैं? तो ये माट एवं सूर्य कोटल, सुर्ख कोटल से। किस अभिलेख से विदित होता है कि बिम कडफिसस की संतान कनिष्क प्रथम था? तो ये कनिष्क प्रथम के राबा तक अभिलेख से। कनिष्क प्रथम के सिक्कों पर किस देवता का अंकन नहीं मिलता है? तो बुद्ध का, मैत्रेय बुद्ध का, महासेन का मिलता है, परंतु अमिताभ अमिताभ बुद्ध का नहीं मिलता है। हाथी गुफा अभिलेख की कनवेरा नदी की पहचान निम्न से किस रूप में की गई है? कृष्णा नदी के रूप में की गई है। किस कुषाण शासक के काल में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कश्यप मातंग एवं धर्मरत्न चीन गए थे?
तो बिम कडफिसस के काल में। सातवाहन काल के किस स्थल से हमें लोहार की दुकान के अवशेष प्राप्त हुए हैं? करीमनगर से। यवनों का साकेत और माध्यमिका पर आक्रमण वर्णित है किसमें? तो केवल यवनों का साकेत और माध्यमिका पर आक्रमण वर्णित है आपका केवल महाभाष्य में। कहाँ पर? महाभाष्य में। अपने महाविजय प्रसाद के निर्माण में खारवेल ने कितनी राष्ट्र व्यय की थी? अड़तीस लाख, अड़तीस लाख व्यय किया था। ईसाई परंपरा के अनुसार निम्न शासकों में से कौन ईसाई बन गया था? गोडो फेरिश, गोडो फेरिश। भारतीय शासन तंत्र में छत्र प्रणाली का सूत्रपात किसने किया था? तो शकों ने किया था। निम्नलिखित राजाओं में से किस में से द्विभाषी सिक्के जारी करने वाला कौन सा अंतिम राजा था? तो हुविष्क था। कौन था? हुविष्क था। निम्नलिखित में से कनिष्क सारनाथ बौद्ध मूर्ति लेख में वर्णित बौद्ध भिक्षु कौन कौन है? निम्नलिखित में से कनिष्क सारनाथ बौद्ध मूर्ति लेख में वर्णित बौद्ध भिक्षु कौन कौन से रहे हैं? तो इसमें आपका बल और पुष्पबुद्धि, बल और पुष्पबुद्धि तीन और चार, सी ऑप्शन। बिन कडफिसस ने सोने की मुद्राएँ किन श्रेणियों में जारी की? तो द्वि दिनार, दिनार और पाद दिनार, द्वि दिनार, दिनार, पाद दिनार, अर्थात one three four, one three four D option. निम्नलिखित को कालानुक्रम, काला क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें देखिए सबसे पहले आपका आएगा डेमेट्रियस की मुद्राएँ, फिर इसके बाद एनजी लिसेस की मुद्राएँ, फिर गोडोफ्रेंसिस की मुद्राएँ और फिर सबसे लास्ट में कुजल कडफिसस की मुद्राएँ। तो क्या हो जाएगा? टू वन थ्री फोर ये ऑप्शन। कनिष्क प्रथम के सिक्कों पर निम्नलिखित में से किस देवता का अंकन नहीं हुआ? बुद्ध का, मैत्रेय बुद्ध का, महासेन का हुआ, परंतु अमिताभ अमिताभ बुद्ध का नहीं हुआ। द्विलिपीय मुद्रा लेख वाले सिक्कों को निर्गत करते, करने वाला अंतिम कुषाण सम्राट बिम कडफिसस था। वे लिपियाँ इसमें कौन सी रही हैं? जो दो लिपियाँ इसमें शामिल थीं, तो ये आपकी रही हैं खरोष्टी और यूनानी, खरोष्टी और यूनानी, बी और सी, बी ऑप्शन हो जाएगा। बुद्ध के चित्र वाले बौद्धों लेख सहित सोने के सिक्के तथा शकमनो बौद्धों लेख वाले तांबे के सिक्के किस राजा ने जारी किए थे? तो ये कनिष्क प्रथम और बिम कडफिसस ने, कनिष्क प्रथम और बिम कडफिसस ने, सी और डी, सी ऑप्शन हो जाएगा। सर्वप्रथम किस सातवाहन नरेश ने सिक्कों पर अपने मस्तक का चित्रण करवाया था? गौतमी पुत्र शातकर्णी ने। किस हिंद शासक ने भारत में द्विभाषी सिक्के प्रचलित किए थे? डेमेट्रियस ने। कुषाण नरेश हुविष्क के सिक्कों पर हिंदू हिंदू देवता कार्तिकेय का किन अलग अलग नामों से प्रतिनिधित्व हुआ है? स्कंद कुमार, विशाख और महासेन। तो one three four, one three four अर्थात डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित कुषाण शासक राजाओं में से किनके सिक्कों पर शिव और बुद्ध की आकृतियाँ उत्कीर्ण रही हैं? तो कनिष्क और हुविष्क, कनिष्क और हुविष्क के सिक्कों पर तीन और चार, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में किस राजा ने स्वर्ण सिक्के नहीं चलाए थे? किसने स्वर्ण सिक्के नहीं चलाए थे? तो गोडो फर्निज ने, गोडो फर्निज ने स्वर्ण सिक्के नहीं चलाए थे, जबकि चंद्रगुप्त द्वितीय, बिम कडफिसस और हुविष्क, चंद्रगुप्त द्वितीय, बिम कडफिसस और हुविष्क ने चलाए थे। निम्नलिखित में से किस अभिलेख में विभिन्न स्थापत्य गतिविधियों पर होने वाले व्यय का उल्लेख है? खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख में।
निम्नलिखित मंदिरों में से कौन अश्वनाल वातायन नाम से जाना जाता है? तो ये है कार्ले और भाजा का हीनयान स्तूप स्थापत्य। सी ऑप्शन अगला है, पश्चिमी महाराष्ट्र में विशालतम शिला उत्कीर्ण बौद्ध चैत्य सभागार कहाँ अवस्थित है? तो ये कार्ले में है। आगे दो सूचियां हैं, राजा और राजवंश, इन्हें सुमेलित करना है। वासुदेव जो हैं कुषाण शासक, कुषाण राजवंश संबंधित थे। भूमक, भूमक जो हैं शक, एंटियालकिट्स, एंटियालकिट्स जो हैं ये इंडो ग्रीक थे। वासुदेव कुषाण, भूमक शक, एंटियोलकिट्स इंडो ग्रीक दो और Kharavela Chedi one, three four two one, three four two one, D option. छठी सातवीं शताब्दियों में एक मौर्य वंश कहाँ शासन करता था? तो मौर्य वंश कोंकण, कहाँ पर? कोंकण में शासन करता था। इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।